आज फिर से एक नए डिश के साथ मैं आप लोग का स्वागत करती हूँ Maa ki rasoi vlogs में। तो आज का नाश्ता बहुत ख़ास होने वाला है, क्योंकि आज का नाश्ता कटोरी में ही बनेगा और कटोरी में ही सर्व होगा। तो ये मेहमान हो या फिर घर के लोग, सभी खुश होंगे इस नाश्ते को खा के। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, और कैसे हैं आप सब? तो नाश्ता बनाने के लिए मैंने ले लिया है दो कटोरी सूजी। ये बारीक वाली सूजी है, आप नॉर्मल भी ले सकते हैं। और मैंने ले लिया है दो कटोरी सूजी के लिए मैंने तीन कटोरी बटर मिल्क लिया है। अगर आपके पास बटर मिल्क ना हो, जिसे छाछ भी कहते हैं, मट्ठा कहते हैं, अगर वो ना हो तो आप दही भी ले सकते हैं। एक कटोरी दही ले लें, उसमें दो कटोरी पानी मिक्स करके इसको बना सकते हैं बैटर को। तो ये बैटर हमारा रेडी हो गया है। ये थोड़ा धुंधला हो गया फ्रेंड्स, सॉरी। हमारा रेडी हो गया, इसको ढक के रख दिया मैंने। और इसके लिए स्टफिंग तैयार करते हैं, जिसके लिए मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है। कढ़ाई में एक चम्मच तेल डाला है और एक टेबल स्पून जीरा डाला है। जीरा सेक के मैंने एक टेबल स्पून अदरक मिर्ची का पेस्ट डाल दिया। अदरक मिर्ची का पेस्ट सीख गया तो इसमें डाल दिया मैंने एक कटोरी, छोटी कटोरी से बारीक काट के पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को दो मिनट भून लिया मैंने। अब इसमें डाल दिया मैंने एक शिमला मिर्च, जिसको बारीक काट के रखा था मैंने। ये भी डाल के हम दो से तीन मिनट तक भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का सा सॉफ्ट करना है। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो गया है। अब इसमें मैं डाल देती हूँ एक टमाटर बारीक काट के मीडियम साइज़ के रखा था मैंने, वो भी डाल देती हूँ। और इसको भी डालकर दो से तीन मिनट तक हम भूनेंगे। पूरे टमाटर नहीं गलाना है, इसके अंदर अभी और भी चीज़ें मिक्स करनी है। ये एक आलू बॉईल करके मैंने ग्रेट करके रखा था, इसको भी डाल देते हैं। आप चाहो तो टुकड़े करके भी, जैसे आलू के पराठे के लिए हम थोड़ा सा हाथों से मसल के लेते हैं ना, वैसे भी ले सकते हैं। मैंने ग्रेट करके लिया है। और इसमें हम डाल देते हैं अब मसाले। तो मैंने लिया है एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून लिया है मैंने धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और नमक टेस्ट अकॉर्डिंग। और लिया है मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर हाफ टी स्पून। इनको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने अच्छे से मिक्स हो गया, ये हमारा स्टफिंग तैयार हो गया। अब इसको मैं रख देती हूँ साइड में। और ये देखिए हमारा बेटर भी सेट हो गया है। ये देखिए कितना गाढ़ा है। इसके अंदर अभी थोड़ा सा हम पानी भी डालेंगे। पहले डाल लेते हैं हम इसमें नमक टेस्ट अकॉर्डिंग और खाने वाला सोडा या बेकिंग सोडा वन पिंच, और थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको अच्छे से बैटर को मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए बैटर कितना बढ़िया बना है, स्मूथ स्मूथ। अब हम तैयारी कर लेते हैं। ये मैंने चार कटोरी ली है, इसके अंदर तेल लगा दिया है मैंने और इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा थोड़ा सा बैटर।
ये एक से डेढ़ चम्मच डाला मैंने। ये देखिए थोड़ा थोड़ा डालना है, कटोरी नहीं भरनी है थोड़ा थोड़ा डालना है। तो ये <clears throat> हमारा बेटर कटोरी में डाल लिया मैंने और इनको रख देते हैं हम स्टीम होने के लिए। तो ये पानी थोड़ा सा उबलने लगा है हल्का हल्का सा उबल रहा है अभी। इसमें रख देती हूँ मैं स्टीम होने के लिए। इसमें तीन ही आए हैं, मैं तीन को ही रख दिया अभी और बाद में बना लेंगे। और प्लेट से ढक के मैंने पाँच से सात मिनट तक इनको स्टीम होने दिया है। तो हमारे स्पून में ये चिपका नहीं, इसका मतलब हमारा सेट हो गया था बैटर। अब इसके अंदर हम स्टफिंग डाल देंगे। आप अपने अंदाज अनुसार डाल सकते हैं। मैंने दो दो चम्मच छोटे वाले चम्मच से डाला और ऊपर हम हरा धनिया बारीक काट के रखे थे जो थोड़ा थोड़ा सा डाल दिया है। और हम इसको अपने जो बैटर नीचे रखे, डाले थे हमने कटोरी में, वही बैटर इसके ऊपर भी डाल के हम स्टफिंग ढक देंगे। तो ये स्टफिंग ढक गई है। अब इसके ऊपर से मैं डालूँगी थोड़ा सा हरा धनिया ताकि देखने में सुंदर लगे। और इसके अंदर डालेंगे हम थोड़ा सा नमक और मिर्च मिक्स करके मैंने रखा है, वो पाउडर हल्का हल्का सा इसके ऊपर डाल देंगे ताकि लुकिंग अच्छी आए। ये नाश्ता खाने में बहुत टेस्टी और हेल्दी होती है। तो ये देखिए, पाँच से सात मिनट मैंने इसको फिर वापस से पकाया है और हमारा ये नाश्ता रेडी हो गया। ये देखिए, मैं फोक लगा कर देख रही हूँ, देखिए बिल्कुल नहीं चिपका, इसका मतलब हमारा नाश्ता रेडी हो गया है। अब इसको मैं निकाल लेती हूँ सर्व करने के लिए। तो सर्व करने के लिए इसे निकालना ज़रूरी नहीं है, कटोरी में ही दीजिए, बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही सॉफ्ट बनता है ये और बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। Bye bye, thanks for watching.